देखो ये वाला कॉन्सेप्ट ना बहुत जरूरी कॉन्सेप्ट है और इसमें बनता क्या है क्वेश्चन कहां से कैसे वो आपको समझा देता हूं। देखिएगा आपको हमेशा एक चीज याद रखना है, देखो प्रीफर जो होता है ना, प्रीफर, मैं आपको मुद्दे की बात बता दूं, देखो प्रीफर के बाद कंपैरिजन में हमेशा क्या लगता है, टू लगता है। क्या लगता है, टू। ऐसे याद करो, मैंने समझाया था, ये पूछा जाता है बार बार, ई आर ई आर इसमें दो बार आ रहा है, अब दो को तो टू बोलते हैं, लेकिन प्रपोजिशन क्या होती है, टू होती है। तो आपको याद रख लेना है कि प्रीफर के साथ कंपैरिजन में क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए। क्या आना चाहिए कंपैरिजन में, टू आना चाहिए। देखो ये दो नाउन है, एक तो टी है और एक है कॉफी। जब टी और कॉफी यानी दो नाउन आ गए हैं तो इन दो नाउन के बीच में कंपैरिजन के लिए हमेशा क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं। कब, जब प्रीफर आ रहा हो। कब आ रहा हो, जब प्रीफर आ रहा हो तब चलेगा। <clears throat> ये वाला सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिएगा, the carpenter did not keep his promise, मतलब ये हुआ कारपेंटर ने ना अपना प्रॉमिस निभाया ही नहीं है। That the work will be finished before the end of the week. अब इसमें आपको समझ लेना है, पहले एक चीज समझो, इस तरह का कॉन्सेप्ट बार-बार आता है पेपर में। आपका लेवल पेपर का देखो, जितने भी मैंने एग्जाम का नाम लिया वो सबके लिए, अ, ये लागू है सारे क्वेश्चंस। एक बात सोचिएगा, ये दैट का मतलब होता है दो सेंटेंसों को जोड़ रहा है, एक तो ये वाला हो गया और ये एक लास्ट वाला हो गया। अब यदि पहला सेंटेंस का पास्ट में दे रखा है तो जायज सी बात है कि दूसरा वही किसमें आएगा, पास्ट में आएगा। तो आपको ये बिल भी जो लिख रहा है ना, इसकी जगह पर क्या आ सकता है, तो बेसिकली इस बिल को हटा देंगे ना, तो उ-, देखो पहले पास्ट है तो पीछे भी पास्ट आएगा, तो बिल का पास्ट क्या होता है, वुड होता है। तो यहां पर इस बिल की जगह पर क्या आ जाएगा, वुड, तो ये हो जाएगा वुड बी फिनिश्ड। समझ में आ गया, यानी कि पहले पास्ट इंडेफिनिट दे रखा है तो पीछे भी पास्ट करना पड़ेगा, जबकि बिल तो फ्यूचर होता है तो इसका पास्ट होता है वुड, तो यहां पर क्या आ जाएगा, वुड आ जाएगा। समझ में आ गया। आगे देखिएगा, try to understand the confidence of your opponents. देखो ओपोनेंट्स का मतलब होता है जो आपके शत्रु यानी जो आपके खिलाफ होते हैं उन्हें बोलते हैं, ऑपोजिट साइड में opponents. Before you take any step against them. अब आपको बताना है कि कॉन्फिडेंस जो लिखा हुआ है इसकी जगह पर क्या आ सकता है। देखो ट्राई टू अंडरस्टैंड द, यहां पर देखो मोटिव, ये तो साफ-साफ दिख रहा है, यानी कि अपना जो प्रतिद्वंदी है उसका मोटिव क्या है, मतलब सोच क्या है उसकी, समझ में आ रहा है, उसका मोटिव क्या है, उसके इरादे क्या है, उसकी नीयत क्या है, उसको आपको समझ लेना है। कोई भी स्टेप उसके खिलाफ उठाने से पहले आपको अपने शत्रु का मोटिव, उसके इरादों को समझना पड़ेगा। समझ में आ गया। तो यार देखो मोटिव हो जाएगा। अच्छा मोटिवेशनल क्या हो जाएगा, मोटिवेशनल का तो मतलब सबको पता होगा यार, मतलब अच्छी चीज है, मतलब मोटिवेट करती है किसी को। इंस्पिरेशनल चलेगा। आगे हम बात करते हैं, देखिए यहां पर एक नाम समझ लो, ये आलोक लिख रहा है, ये लिख रहा है कि आ-, Alok depends on your early, uh, brought up in the family. अब ये समझना है कि इसमें क्या आ जाएगा, मतलब ये हो गया कि जो आलोक है ना वो, अ, मतलब अब, अ, फैमिली के अंदर क्या करता है, ब्रिंग अप करता है। तो यहां पर हो जाएगा अप ब्रिंगिंग। अप ब्रिंगिंग का मतलब क्यों हो जाएगा, देखो अप ब्रिंगिंग का मतलब होता है किसी का पालन पोषण करना।
ठीक है ना। तो यहाँ पर एज अ नाउन की तरह यहाँ पर जो है वो यूज हुआ है, तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। अपब्रिंग, अपब्रिंगिंग का मतलब क्या होता है कि नर्चर करना, पालन पोषण करना, तो यहाँ पर नाउन की तरह हो जाएगा, ठीक है। और देखो नर्चर का मतलब भी क्या होता है, पालन पोषण करना। तो ये सारे वर्ड जो जो मैं आपको बताते जा रहा हूं उनको आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा। आगे देखिए, the dictator declared an emergency in the country. ये इस, ये सेंटेंस देखो पूरा सही है, इस पे कोई गलती नहीं है, क्योंकि जो डिक्टेटर होता है ना वो वास्तव में इमरजेंसी को क्या किया जाता है, उसे डिक्लेयर किया जाता है, तो नो इंप्रूवमेंट इसमें आ जाएगा। कोई ऑर्डर नहीं दिया जाता कि इमरजेंसी चालू, नहीं, उसे डिक्लेयर किया जाता है, तो डिक्लेयर्ड वर्ड आता है इमरजेंसी अगर कभी लागू करनी हो तो। तो ये कुछ चीजें जो आपको याद रखनी है। आगे देखिएगा, she is loving chocolates ice cream. अब आपको ये समझना है इसमें कौन सा पार्ट में जो मैं जो एरर दे रखा है। देखो is loving जो लिख रहा है, क्या इसकी जगह पर कुछ आ सकता है? आप याद रखना लव का मतलब होता है प्यार करना, और जो लव जब वर्ब किसी वर्ब के रूप में आए ना तो आपको इसे सिंपल प्रेजेंट में यूज करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में यूज नहीं करते इसे, सिंपल प्रेजेंट में। कब? जब वर्ब का मतलब क्या होता है, किसी को इच्छा करना या फिर मतलब प्यार करना वर्ब के रूप में। तो भाई इस आर एम के बाद तो वर्ब ही आती है ना, तो लव मतलब ये वर्ब है, तो आईएनजी वाला तो फॉर्म आ ही नहीं सकता लव के साथ, तो ये हो जाएगा लव्स, ठीक है। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट बन जाएगा, she loves chocolate ice cream. आगे देखिएगा, आगे James had been teaching at the university since June. आपको इस तरह का क्वेश्चन काफी बार देखने को मिलेगा। इसमें आपको एक चीज समझ लेना है, कभी भी अगर लास्ट में सिंस फॉर दे रखा है और उसके बाद यदि टाइम दे रखा है तो आपको ये सीधा सीधा मतलब आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस लगा देना है आँख बंद करके। तो इसे हैड बीन टीचिंग की जगह पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस लगा दीजिएगा। तो देखिएगा जेम्स एक नाम है, मतलब कैसा नाम है वो सिंगुलर है, तो यहां पर हो जाएगा हैज बीन टीचिंग। समझ में आ गया? अगर ये प्लूरल होता तो have been teaching. अगर सिंस फॉर टाइम दे रखा है तो मैक्सिमम ये प्रायोरिटी बनती है कि वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में से ही आएगा, ठीक है। अगर सिंगुलर है तो ये वाला और प्लूरल है तो ये वाला। I hope आप सबके डाउट क्लियर हो रहे होंगे। मैं, मैं ज्यादा आपको you know जल्दबाजी नहीं कर रहा, बाकी ये तो काफी बड़े क्वेश्चंस हैं और भी इसमें क्वेश्चंस ऐड हो रहे हैं, दो पार्ट आएंगे इसके, फिर अगला प्रैक्टिस सेट आ जाएगा तो बिल्कुल आपके समझ में आएगा। चलेगा। आगे क्वेश्चन है कि the first speech made by a person, यानी किसी भी आदमी के द्वारा, किसी पर्सन के द्वारा पहला भाषण दिया जाता है तो उस भाषण को क्या बोलते हैं? पहला भाषण मतलब क्या हो जाएगा? मेडन स्पीच होता है। मेडन स्पीच मतलब पहला वाला भाषण। जैसे मान लीजिएगा कोई व्यक्ति है और पहली बार वो पॉलिटिक्स में आया है, तो पॉलिटिक्स में आने के बाद वो पहली बार कभी मतलब स्टार्टिंग तो करेगा ना, तो उसका मेडन स्पीच होता है। समझ में आ गया? अच्छा, डिबेट का मतलब तो सबको पता हुआ, न्यूज चैनल्स पर क्या चलती है, डिबेट चलती है, तर्क चलते हैं। और एक देखो एक्सटेम्पोर, ये एक्सटेम्पोर जो है वो अच्छा वर्ड है, इसे आप याद कर लीजिएगा। इसका मतलब होता है बिना तैयारी के दिया जाने वाला कोई भी भाषण, बिना तैयारी के दे रहे हैं। देखो पहला भाषण तो मेडन हो गया, और बिना तैयारी के आपको, जैसे आप स्कूल में गए और वहां पर कोई फंक्शन हो रहा है और आपको अचानक से किसी ने उठा लिया, भाई आप आकर के दो शब्द बोलिए, तो ये क्या हो जाएगा, एक्सटेम्पोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्सटेम्पोर हो जाएगा। समझ में आ गया, डिबेट आ गया। अच्छा देखो प्लेवर, देखो ये काफी अच्छा वर्ड है। देखो प्लेवर का मतलब आपको समझना है, प्लेवर का मतलब होता है कि बेकार की बात, एकदम गपशप, जैसे आप कोई चर्चा हो रही है फालतू की, तो प्लेवर में आता है। आगे देखो बात करते हैं a person who is well known in an unfavourable way, यानी ऐसा व्यक्ति जो किसी अनफेवरेबल, जो काम सही नहीं है उस काम में एकदम विख्यात है। मतलब आपने देखा हो गाँव में क्या होता है कि एक व्यक्ति मतलब ऐसा होता है कि जो पूरे गाँव में चर्चा का विषय बना रहता है, एकदम उसे क्या बोलते हैं, उसे नोटोरियस बोलते हैं, मतलब कल्लू से कालिया होता है वो, मतलब चारों तरफ उसके चर्चे रहेंगे, है ना। मतलब अब जाहिर सी बात है चारों तरफ चर्चे मैक्सिमम किसके होते हैं, नोटोरियस के होते हैं, जो गलत कामों के लिए जाना जाता है। अगर कहीं चोरी हो गई तो मतलब हाँ भाई पल्ले, है ना, वो समझ में आ गया। तो अगर किसी गलत काम के लिए अगर कोई भी व्यक्ति जाना जाता है तो उसे नोटोरियस बोलते हैं। अच्छा आगे देखो कौन, कॉन्सिपिक्यूअस, देखो कॉन्सिपिक्यूअस ये काफी बार पूछा गया है। इसका मतलब होता है एक तरह से एकदम क्लियर, एकदम स्पष्ट, उसे बोलते हैं। एक देखो एथिकल, एथिकल भी कई बार रिपीट हुआ है। इसका मतलब होता है जो एकदम सैद्धांतिक व्यक्ति होता है, एथिकल पर्सन, एकदम नैतिक नैतिक तक बातें करता है, तो वो हो जाएगा एथिकल। कॉन्सिपिक्यूअस हो गया। एक देखो ऑब्सक्योर, ऑब्सक्योर का मतलब होता है that is not clear, that is very difficult, तो उसे बोलते हैं ऑब्सक्योर। तो देखो चारों को मैं आपको समझा रहा हूं ताकि आपको रिवीजन होता रहे। आगे देखो to write under a different name, यानी कि देखिएगा, यानी किसी मतलब इसे बोलते हैं उपनाम, किसी का सर नेम, किसी का निक नेम, किसी का पेन नेम, तो ये हो गया किसी का पेट नेम, तो उसे बोलते हैं किसी का उपनाम। To write under a different name, यानी कि आपका नाम जैसे सपोज करिए किसी का नाम परसोत्तम है, अब उसका नाम परसोत्तम तो नहीं है, लेकिन गाँव में किसका नाम परसोत्तम बहुत कम मिलता है, पप्पू तो मिल जाएगा उसका, है ना, उसका निक नेम है पप्पू, है ना। किसी का नाम मान लो कमल चौधरी हो गया, तो कमल, कमल तो कोई नहीं कहेगा, मुझे पूरा भरोसा, उसे कालू कालू बोलेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, वो उपनाम हो जाएँगे, सरनेम हो जाएँगे, तो ये हो जाएगा। तो ये देखो साइडोनियम्स, तो साइडोनियम्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो अनोनमस, ये सबको पता होगा, अनोनमस का मतलब होता है जिसका नाम नहीं हो, बिना नाम के। अच्छा एक होता है बायोग्राफी, मतलब बायोग्राफी का मतलब होता है जीवनी किसी की, वो बायोग्राफी होता है। चलेगा आगे बढ़ जाते हैं। आगे देखिएगा that, that through which light can not pass, यानी कि वही है मतलब यार लाइट अगर गुजर जाए तो ट्रांसपेरेंट, जिसमें से लाइट नहीं गुजरे मतलब नॉट आ गया, नहीं गुजरेगी तो क्या हो जाएगा, वो ओपैक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पैक हो जाएगा। समझ में आ गया नहीं आ गया, आ रहा है नहीं आ रहा? तो ये चीजें एक दो, हाँ हैजी, हैजी ये बहुत अच्छा वर्ड है। देखो हैजी का मतलब होता है जैसे मिस्टी का कोई भी, अ, मतलब सपोज करिएगा सुबह बहुत स्मोक हो रहा है, बहुत ज्यादा कोहरा हो रहा है, तो मतलब क्या हो जाएगा, आपको क्लियर दिखेगा नहीं, जो आपका विजिबल रेंज है वो उतना ज्यादा नहीं रह पाएगा, तो वो हैजी हो जाएगा। तो हेजी का मतलब क्या हो जाएगा, हेजी का मतलब हो जाएगा जो क्लियर नहीं हो, जो दिखे नहीं साफ साफ, उसे बोलते हैं धुंधला, अस्पष्ट, उसे बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। हेजी, हेजी आपने देखा हो ना गांव में क्या बोलते हैं कि हमारी दादी हो आंटी हो, ऐसे ही बोलते हैं ना, हेजी सुन लियो, तो वो हो जाएगा। चलिए आगे एक वर्ड और है इसमें, इसे आप याद कर लीजिएगा। आगे देखो इन चार में से आपको डिस, डिससेटिस्फाइड का आपको बताना है। ये जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं वो कहीं ना कहीं एग्जाम में आ गए, ये आप दिमाग में रख के चलो, रखना नहीं है, आ ही गए वो, तो इनको आपको समझना है कि ये क्या क्या पूछ। देखो ये देखो डिससेटिस्फाइड, तो डिससेटिस्फाइड का मतलब होता है जो एकदम संतुष्ट ना हुआ हो, असंतुष्ट, तो वो डिससेटिस्फाइड हो गया। समझ में आ गया, चलेगा। तो दोस्तों देखो बाकी इसमें और भी क्वेश्चंस हैं, इनको मैं एक एक को करके समझाऊंगा, तो इसमें बिल्कुल चिंता मत करना। अभी तो यार काफी सारे क्वेश्चंस हैं, चलो मैं फटाफट से इनको बता देता हूं, फिर मैं नेक्स्ट पार्ट में ना दूसरा बता दूंगा, है ना। ये देखो I am having three children, यदि कभी भी कोई भी प्रेजेंट की यदि बात की जा रही है, जो एकदम से, अ, प्रेजेंट में कोई भी पोजेशन दिखाया जाता है, कोई भी लगाव, तो वो हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में आता है, तो एम हैविंग नहीं आता। इसका मतलब ये हो गया कि I am having three children, मैं तीन बच्चे रख रहा हूं, ऐसे नहीं, मतलब मेरे पास तीन बच्चे हैं, तो ये क्या होना चाहिए, यहां पर हैव होना चाहिए। तो ये हो जाएगा I have three children, मेरे पास तीन बच्चे हैं साहब। समझ में आ गया, चलेगा। आगे देखो all mangoes in the basket are over ripe. Over ripe का मतलब सड़ खराब होना, ओवर राइप हो गया। अब यहां पर आपको समझना है कि देखो अगर कभी भी ऑल आ जाए और ऑल के बाद अगर कोई भी, अगर कोई भी प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है तो याद रखना ऑल और ये प्लूरल काउंटेबल नाउन से, मतलब प्लूरल काउंटेबल नाउन से पहले हमें दा लगाना पड़ता है। क्या लगाना पड़ता है? दा लगाना पड़ता है, इसलिए ए वाले पार्ट में क्या हो जाएगा, गलत ही हो जाएगा। यहां होना चाहिए ऑल the mangoes. सर जी समझ में नहीं आया यार, देखो अगर ऑल आ गया और यहां पर अगर कोई भी प्लूरल नाउन आ गया जो काउंटेबल है और प्लूरल आ गया, तो ना इन के बीच में आपको दादा बिठा देना है। क्या लगा देना है? दा लगा देना, बस हो जाएगा। उसमें है नहीं इसलिए वो एरर हो जाएगा। आगे देखो why they did not turn up to the workshop. एक बात बताओ, ये क्वेश्चन मार्क दे रखा है, इसका मतलब इस डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए या फिर नहीं आना चाहिए? आना चाहिए भाई। अगर कोई भी इंटेरोगेटिव होता है तो डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग वर्ब आती है। तो ये बताओ अब वाई के बाद तो सीधे सीधे सब्जेक्ट आ रहा है, जबकि आना क्या चाहिए, ये जो डिड है ना वो सर यहां पर आना चाहिए, यही तो हेल्पिंग वर्ब है, तब ये सही होता। इसका मतलब ये हुआ कि बी वाले पार्ट में क्या हो जाएगा, गलती हो जाएगा। आगे देखो we are leaving for Kerala today, ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी एरर नहीं है, ठीक है, ये एकदम सही है। आगे देखो we have to return back immediately, मतलब अब यहां पर देखो इसका मतलब है कि हमें इमीडिएटली क्या करना पड़ता है, रिटर्न होना पड़ता है। आपको मैंने कई बार ये समझा दिया है कि भाई रिटर्न आ जाए तो रिटर्न का मतलब ही क्या होता है, कम बैक। क्या होता है कम बैक, यानी वापस होना। तो आप बैक नहीं लगा सकते। सर जी जरा समझाना, देखो रिटर्न का मतलब क्या होता है बताना, रिटर्न का मतलब होता है कम बैक। क्या होता है कम बैक, तो इसका मतलब हो गया। अब बताओ एक बैक और लग रही है तो ये हो जाएगा कम बैक बैक, तो यार ये तो गलत हो जाएगा, कम बैक बैक तो होता ही नहीं है। बताओ एक तो यहां पर बैक आया उससे परेशान, इधर दो बैक और आ गए, तो इसका मतलब ये हुआ कि रिटर्न के साथ कभी भी बैक नहीं चलता, तो इसलिए बी वाले पार्ट में एरर हो जाएगा। आगे देखिएगा यहां पर देखो Hari lost a hundred rupees note yesterday, इसका मतलब है कल ना हरी ने सौ रुपए का एक नोट खो दिया। यहां पर मैंने कई बार बताया नोट वाला, सर याद रखना कि ये देखो यहां पर ए लिख रहा है ना, अब ये बताओ ए के साथ जो ये नाउन चलेगा वो कैसा चलेगा, सिंगुलर, जबकि यहां तो रुपीज दे रखा है, ये तो प्लूरल हो गया, तो ये आना क्या चाहिए, सिंगुलर आना चाहिए। तो बी वाले पार्ट में क्या है, एरर हो जाएगा। एक बार और क्लियर कर देता हूं, देखो ये जो नोट है ना, ये जो ए आया है वो नोट के अकॉर्डिंग आया है, तो ए सिंगुलर है इसलिए ये भी नोट भी सिंगुलर रहेगा। तो ये जो बीच में जो नाउन है ना सर, जो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, वो से हम सिंगुलर में लिखते हैं, तो कभी भी यहाँ रुपीज मत लिख देना। कब ये एडजेक्टिव होता है, जब इसके बाद कभी भी नाउन दे रखा हो तब। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर आपको बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर करवा दिए, बाकी देखो रिमेनिंग है ना सर वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अभी रिकॉर्ड कर देता हूं, कुछ टाइम के बाद आपको वीडियो मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के यार लाइक जरूर करें।